नमस्कार दोगतों स्वगत आपका इस्टेडी फॉर्टेश में UPPCS से रिलेटेड एक बेहत जरूरी इंफॉर्मेशन आयोग ने अपने वेबसाइट पर शेयर करी है और उसमें लिखा है कि भाई परिक्षा में शुचिता पूर्ण एवं गुडवत्ता पूर्ण सुधार ल लिए अपने लिए बाए लेमन की बासा में वहला भाई आयोग कही रहा है कि अभी तक जो आप लोग की समस्चा थी क्या समस्चा थी कि हर बार प्रिलिम्स का जब PCS का पेपर होता है तो क्वेश्चन के जो अंसर होती है आंसर की वह गलत बना देते हैं लों कई बार क्वे से सग्यों को हटा दिया यह बात है अब आप समझे पूरी कहानी क्या है बाई 2022 में भी आई समस्या हुई थी ठीक है तब भी स्टुडेंट्स ने काफी जादा जो है रोश था बहुत गुस्सा थे स्टुडेंट्स नाराजगी होगी पूरा का पूरा साल बर्वाद हो जात जो माली जे आप एक्जाम लेता है जिसमें अब्जेक्टिव क्वेशन होते हैं भाई एक पीसेस का प्री मान लो ठीक है यही रेगुलर होता है आरो यारो तो दो-तीन साल में एक बार आती है तो हर साल मानने ही सब्सक्राइब यह कई बार एक्जाम हुआ है अभी तक एप पेपर कराता हूँ आप कैलेंडर ही देख लो भाई कैलेंडर में कितने एक्जाम होते हैं ज्याद ज्यादा ऐसे कौन कौन से एक्जाम है जहां पेपर की जरुद पढ़ सकती है ल्टी ग्रेड वाला हो गया मान लो ठीक है और बाकी यह दो-चार एक्जाम और हैं नर्सिं पारों में 200 चलो मान लो बीयों में 120 मान लो और सब एक्जाम में भी किसी 50-60 ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं डेड़ सो ज्यादा नहीं आते हैं किसी मैक्समाम एक्जाम होगे और अगर आप देखोगे 30-40 एक्जाम का तो साल भर में भाई एकर 100 क्वेश्चन भी मान लिए औ और ने वरेज तो तीन हजार क्वेश्चन के असपस बनाने पड़ते हैं एक विशेश्च्ग अगर 365 दिन काम करें तो क्या वह तीन है नहीं बना सकता है वह भलब सौ इसे सग्य निकाल दिये तो कितने विश्च्ग यह सारा आपके पास मलब क्या विश्च्ग्यों के कोई सब्सक्राइब तो क्या मतलब हर एक विश्च्ग के सिर्फ एक कई क्वेश्च्ग में आता है यह क्या दो क्वेश्च्ग में आता है और मतलब वह उसकी भी आंसर की नहीं सही से दे पा रहा है पिछली बार 80 विश्च्ग निकले इस बार 100 निकले फिर अगली बार वही कहानी होगी फिर कहीं देंगे नहीं चलो इस बार 200 विश्च्ग के मिकाल देते हैं नम्मर थोड़ा जादा बढ़ाते हैं यह सब चलना है कई लोग जो है शयद आज गय हैं या फिर जाने वाले कर प्लान कर रहा हैं आनसर की देने वाली है इस पे सबसे अच्छा option यही होगा कि आप जो है पहले modified की answer की जारी करें और फिर उस पे result निकालें तो ठीक रहेगा क्योंकि हर बार 5-6 question या 8-10 question जो भी गलत हो जाते हैं या फिर उनके answer गलत हो जाते हैं या एक से जादा गलत option दे देते हैं वो तो हर बार का ये दिक्कत हो जाते हैं कई लोग ऐसे deserving candidate मैंने आपको बताया था कि 2022 में selected हैं दो जार 21 में selected हैं दो जार 23 कप्री नहीं हुआ अब आप समझ सकते हैं कि मतलब इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं कई लोग अभी भी मान रहे हैं उनका ही मानना है कि उनके 130 जो है नंबर आ रहे थे 140 नंबर आ चाहिए इस तरह का जो notification निकलता है अगर यह चीज़ बताई गई कि 100 विशेशग्य है ट्रांस्परिंसी को और maintain लगने के लिए क्या उन विशेशग्यों के नाम नहीं बताए जाने चाहिए थे मतलब आप ऐसे हर बार अगर आप वो कह देंगे कि हाम गलती सुधार रहे हैं चीज़े ठीक हो जाएंगी आप लोग टेंचन मतलो तो वो आदमी मानेगा कैसे स्टुटेंट सामने वाला यह चीज़ है बाई मेरे साब से अब आप लोग यही है कि आयो को एक बार email जिरूर करें कि सर प्लीज इस पे सही बात एक्षन लिया जाए सिर्फ कागजी खाना पूर्ती से मतलब नहीं है प्लीज सही वाल एक्षन लीजे जैसे जो है यूपी में लाइंड ओर मेंटेन है बाकी सारी जगह पे तो जो यहां पे छात्रों के बविस्ट से अगर ऐसे विशेश के खेल रहे हैं उनको बस यह हटाना ही बस यही एक पनिश्मेंट है बस और वह भी कोई अभी क्लियर नहीं किसको अटाया है क्यों पूरा अटलीस नामाम का डिटेल होना चाहिए कि भाई कौन क्या करता है और दूसरी चीज तो यह सो विशेशक के एक ही पीसियास के अधिये सॉल करिए सर प्लीज रिक्वेश्टे मदब सीरियसली सॉल करिए सिर्फ दिखाने के लिए ना करिए प्लीज सरु